नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने इस चैनल के एक और बहुत ही ज़्यादा बेहद इंपॉर्टेंट वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपने पिछले दो वीडियो को देख लिया है कि ये जो हम इस महीने पूरी की पूरी फरवरी के अंदर जो आठ वीडियो है उनको हमने डेडिकेट करा है आठ मेडिसिन की drug picture के लिए। और इसी श्रृंखला में जो पहले दो वीडियो थे, जो पहला था that will be that was on sulphur, ये जो दूसरा वीडियो था इसके पहले वाला वो था कलकेरिया कार्ब का। और दोस्तों इसी श्रृंखला में जो तीसरा वीडियो हम आज शूट करने जा रहे हैं that will be the lycopodium, क्योंकि ये जो तीन मेडिसिन है ये तीन मॉन्यूमेंट है, तीन बहुत बड़े माइलस्टोन है होम्योपैथी की फील्ड के अंदर। और होम्योपैथी के अंदर हैनीमैन के तीन सबसे बड़े जो शाहकार हैं वो ये तीन मेडिसिन है। इसके लिए हमने इसको सोचा पहले कि हम तीन इन मेडिसिन को पहले कवर कर लें और अब हम सीधे दूसरी स्क्रीन पे जाएंगे, क्योंकि ऑब्वियसली ये सब ये ट्यूटोरियल वीडियो है, ये एजुकेशन लाइन के और होम्योपैथी की सबसे बड़ी मेडिसिन के वीडियो होने के नाते ये सब ट्यूटोरियल वीडियो होते हैं और काफी लंबे होते हैं, तो इसलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और दूसरी स्क्रीन पे चलते हैं। <clears throat> तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप मुझे भी देख पा रहे हैं और मेरे पीछे जो स्क्रीन है, जो स्लाइड है, स्लाइड को भी देख पा रहे हैं। और ये है lycopodium का drug picture. तो चलिए drug picture की स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट के साथ, जो है the third monument of doctor Hahnemann. Doctor Hahnemann का तीसरा मॉन्यूमेंट है, क्योंकि इसके पहले के दो मॉन्यूमेंट, वैसे हर मेडिसिन जो हैनीमैन ने अपने हाथों से प्रूविंग करी है वो सारी मेडिसिन के अंदर बहुत ही ज्यादा गोल्ड की तरह प्रीशियस डाटा होता है, बट खासकर ये जो तीन मेडिसिन है सल्फर, कल्केरिया कार्ब और lycopodium, ये वाकई में हैनीमैन के तीन सबसे बड़े माइलस्टोन हैं। एंड उसी श्रृंखला में this is the third monument of doctor Hahnemann. The other two are the sulphur and calcarea carb, the other two are the sulphur and calcarea carb with very very vast sphere of action, मतलब आपकी कल्पना से ज्यादा बड़ा स्फीयर ऑफ एक्शन है इस मेडिसिन का। सेकंड की note, it covers the all the three miasms, ये तीनों मियाज्म को कवर करके रखती है और ये इसको बहुत अलग बनाता है सल्फर और कल्केरिया कार्ब से, क्योंकि सल्फर और कल्केरिया कार्ब बेसिकली वो दोनों प्री इमिनेंटली सोरिक मेडिसिन थी, बट ये जो हमारी lycopodium है ये तीनों के तीनों मियाज्म को कवर करती है। और नो डाउट जो टॉप मोस्ट जो मियाज्म है जो इस मेडिसिन को गवर्न करता है ऑब्वियसली वो सोरा ही है, बट ये सोरा, साइकोसिस और सिफिलिस तीनों को कवर करती है। And that is why its sphere is very broad and its action is very deep. और क्योंकि तीनों मायाज्म के ऊपर इसका इक्वली कमांड है, इसलिए इसका जो स्फीयर ऑफ एक्शन है वो बहुत ब्रॉड हो जाता है और इसका जो एक्शन है बॉडी के ऊपर वो बहुत ही डीप हो जाता है। ठीक है, तीसरा जो पॉइंट है, तीसरा आप कीनोट भी बोल सकते हैं, lycopodium enters deep into the life. कि जब भी एक पेशेंट को दी जाती है तो lycopodium enters deep into the life and act profoundly on the entire organism. जब वो उसको दी जाती है तो ये इसका इतना बड़ा कवरेज है कि पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म के ऊपर ये प्रोफाउंडली एक्ट करती है। कहां कहां पे? On the solids and the fluids. कि उस ऑर्गन, अब ऑर्गेनिज्म जब होगा, कोई जीव होगा, उसमें दो ही चीज होंगी, हार्ड टिश्यू एंड फ्लूइड्स। ठीक है ना, ये दो चीजें मिलके ही तो ऑर्गेनिज्म को बनाती है, ये दोनों जगह काम करती है। ये सॉलिड्स पे भी काम करती है, फ्लूइड्स पे भी काम करती है। Causes ultimate changes in the soft tissue. Soft tissue के अंदर बहुत अल्टीमेट चेंजेस इसके पैथोलॉजी के अंदर हम देखते हैं। ये काम करती है ब्लड वेसल्स के ऊपर, बोन्स के ऊपर, लीवर के ऊपर, हार्ट के ऊपर, जॉइंट के ऊपर, किडनी के ऊपर। तो ये बहुत बड़ा स्फीयर ऑफ एक्शन इसका है। और वो क्यों है? तो थर्ड पॉइंट का जस्टिफिकेशन हमको मिलता है सेकंड पॉइंट से, क्योंकि तीनों मियाज्म को कवर करती है, इसी वजह से इसका एक्शन ब्रॉड है और डीप है। चौथा point, constitutional look of patient. अब ये मैं ऐसा बोलता हूं कि कॉन्स्टिट्यूशनल लुक जैसी कोई चीज नहीं होती, पिछले दो वीडियो में भी बोला मैंने, सल्फर में भी और कलकेरिया कार्ब में भी, फिर भी आप लोग जिस भाषा में समझेंगे मेरे को उसी में समझाना पड़ेगा। तो person intellectually keen but physically weak, arsenic. मेरा आर्सेनिक का वीडियो उठाकर देख लीजिए, सेम लाइन है आर्सेनिक पेशेंट के लिए भी कि मेंटली, इंटेलेक्चुअली और मेंटली पेशेंट बहुत कीन है, उसका ऑब्जर्वेशन बहुत कीन है, वो बहुत ज्यादा मेंटली शार्प है बट फिजिकली वीक है। Other medicine is the arsenic, आपको रिमाइंड कराने के लिए मैंने कोष्टक में डाल दिया। Upper part of the body is emaciated, ये नैरो चेस्टेड पर्सन होता है। कहीं पे भी आप lycopodium का drug picture अगर आप में से कई लोगों ने पढ़ा होगा तो lycopodium को नैरो चेस्टेड पेशेंट बोलते हैं, नैरो चेस्टेड पर्सन। तो यही आप यहाँ पे यही बात हो रही है, lean upper part of the body is emaciated, upper part of the body neck और नेक के नीचे थोरेक्स तक जो है वो इमेसिएटेड होगा, but the lower part is the semi dropsical. और सेमी ड्रॉप्सिकल क्यों है? क्योंकि सेमी ड्रॉप्सिकल है कि कहीं ना कहीं रिसोर्सेस और संसाधन का इरेगुलर डिस्ट्रीब्यूशन के कारण, और ये जो मेडिसिन है ये पेशेंट की वाइटिलिटी को डाइजेस्टिव लेवल पे, जैसे कि कलकेरिया कार्ब में हमने क्या पढ़ा था कि वो अटोनिसिटी होती है वेजिटेटिव नर्वस सिस्टम की, जो बॉडी को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, इसके अंदर अटोनिसिटी है डाइजेस्टिव सिस्टम की, लीवर हिपेटोबिलरी सिस्टम की, और उसी के कारण जो बायोकेमिक चेंजेस होते हैं बॉडी में, उसी की वजह से lower part is the semi dropsical and the upper part is the emaciated. Lean person मतलब दुबला person with the feeble development of the muscle, muscle का बहुत फीबल डेवलपमेंट है, Predisposes to the lung and the hepatic. ये मेरे सर के पीछे जो शब्द है that is the hepatic disorder. मतलब जो lycopodium का पेशेंट होता है शारीरिक रूप से दुबला पतला होगा, दुर्बल होगा, अपर पार्ट जो होगा एमेसिएटेड होगा, लोअर पार्ट सेमी ड्रॉप्सिकल होगा और लंग्स और हिपैटिक डिसऑर्डर का ये विक्टिम होता है। तो this is the हमारी पहली स्लाइड खत्म हुई, हम अब आगे चलते हैं। कार्बोनाइट्रोजेनाइट कॉन्स्टिट्यूशन, बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन ये होता है, एक वीडियो भी आ चुका होगा, अगर जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इसके लगभग एक महीने पहले आपने वीडियो देख लिया होगा जिसके अंदर मैंने चिल्ला चिल्ला के बोला, उसका टाइटल है there is nothing like the constitutional medicine in the materia medica. ठीक है, तो जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है इसका that is the carbonitrogenite constitution, मतलब इसकी बॉडी में कार्बन और नाइट्रोजन की जास्ती होती है और इसके साथ साथ ल्यूको, इसके साथ साथ इसका लिथेमिक डायथेसिस होता है with red sand in urine. और ये जो जिन लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है कार्बोनाइट्रोजेनाइट कॉन्स्टिट्यूशन में, तो जो कार्बोनाइट्रोजेनाइट कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो सोरा का रिप्रेजेंटेटिव होता है, सोरिक मायाज्म का। ऑक्सीजनाइट कॉन्स्टिट्यूशन सिफिलिटिक मायाज्म का रिप्रेजेंटेटिव होता है और हाइड्रोजेनाइट कॉन्स्टिट्यूशन जो है साइकोटिक का रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो यह है हमारा पेशेंट कार्बोनाइट्रोजेनाइट कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब सोरिक मियाज्म का with the lithemic diathesis. Lithemic diathesis मतलब आगे इसको क्लियर करूंगा, आगे पॉइंट है सातवें नंबर पे। लिथेमिक डायथेसिस है with red sand in urine, urine के अंदर लाल रंग के धूल के कण आते हैं, ये रेड सैंड इन यूरिन। आप में से ज्यादातर लोग जो lycopodium को पढ़ चुके हैं जानते हैं, ये पॉइंट के बारे में अच्छे से वाकिफ हैं, आपने पढ़ा होगा। अंडर नरिश्ड स्टेट, अब ये जो तीन एरो हैं, मतलब हम यहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि जैसे कि वो फ्लो चार्ट नहीं होता कि ये चीज हुई उसके बाद ये हो गया, फिर उसके बाद ये हो गया, फिर ये, यहाँ पे यही बात हो रही है कि जो अंडर नरिश्ड स्टेट होती है, अंडर नरिश्ड क्यों? क्योंकि भैया इसका डाइजेस्टिव सिस्टम और लीवर पूरा खराब है, लीवर की मेडिसिन है lycopodium, ये सब जानते हैं, और इसके हिपेटोबिलियरी एपरेटस या डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर फॉल्ट होने की वजह से अंडर नरिश्ड होता है, और ये अंडर नरिश्ड इसी के कारण फंक्शनल पावर की वीकनिंग होने लगती है इसकी बॉडी के अंदर, ये फंक्शनल डिस्टरबेंस का विक्टिम होता है। जैसे कि आप सब में से ज्यादातर लोग ये बात जानते हैं कि सोरा जो है ना, सोरिक मायाज्म के अंदर फंक्शनल डिस्टरबेंसेस बहुत ज्यादा है, तो अंडर नरिश्ड स्टेट के कारण इसके अंदर एस्टेब्लिश होती है फंक्शनल पावर की वीकनिंग, या कार्ब के अंडर नरिशमेंट से इसका अंडर नरिशमेंट एकदम मुख्तलिफ है, एकदम अलग है। सातवां पॉइंट वही जो सबसे इंपॉर्टेंट की नोट है इस मेडिसिन का, lithemic and uric acid diathesis. हमने डायथेसिस के अंदर जो मैंने वीडियो बनाया था उसके अंदर लिथेमिक डायथेसिस की बात करी थी। What is lithemic diathesis? Lithemic और यूरिक एसिड दोनों वन एंड the same है, और जो लिथेमिक शब्द है इसका जो शुरुआती पोर्शन है, लिथेमिक मतलब लिथेमिया से बात हो रहा है, और लिथेमिया मतलब कहीं पे भी स्टोन बनाने की टेंडेंसी या कॉन्क्रीशन बनाने की टेंडेंसी। और मैं अपने कई वीडियो में इसके बारे में चिल्ला चिल्ला के जानकारी दे चुका हूं कि लिथेमिक कॉन्स्टिट्यूशन या लिथेमिक डायथेसिस का पेशेंट होता है कलकेरिया कार्ब। और लिथेमिया मतलब पत्थर बनाने की टेंडेंसी, कॉन्क्रीशन या फिर स्टोन बनाने की टेंडेंसी को हम कहते हैं लिथेमिक डायथेसिस या यूरिक एसिड डायथेसिस। और ये सफर करता है तीन जगह पत्थर, मतलब जब भी दिमाग के, जस्ट दिमाग नहीं, जब भी लिथेमिक कॉन्स्टिट्यूशन का पेशेंट होगा वो तीन जगह पत्थर पक्का बनाएगा अपनी बॉडी के अंदर। पहला होगा गॉल स्टोन, दूसरा होगा रीनल स्टोन और तीसरा होगा गाउटी अर्थराइटिस। क्योंकि गाउट का जो डिपोजिशन होता है, यूरिक एसिड का डिपोजिशन जॉइंट में in the form of urate, Hahnemann ने और केंट ने और सभी पायनियर्स ने उसको भी लिथेमिया में ही रखा है, क्योंकि भले से वहां पे पत्थर ना बन रहा हो पर कॉन्क्रीशन तो हो रहा है और वो जॉइंट पे डिपॉजिट हो रहा है। तो ये लिथेमिक या यूरिक एसिड डायथेसिस होता है lycopodium का सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। और इसके कुछ और एग्जाम्पल भी है हमारे पास। हमारे पास कलकेरिया कार्ब है, ठीक है, हमारे पास कलकेरिया कार्ब का भी कहीं ना कहीं लिथेमिक डायथेसिस है। बर्बेरिस बुल्गारिस का लिथेमिक डायथेसिस है। बर्बेरिस बुल्गारिस में भी ये तीनों चीज हम देखते हैं। हम बर्बेरिस बुल्गारिस को यूज करते हैं गॉल स्टोन पे, हम बर्बेरिस बुल्गारिस को यूज करते हैं किडनी स्टोन में, और हम बर्बेरिस बुल्गारिस को यूज करते हैं गाउटी अर्थराइटिस पे। तो उसका और इसका और कलकेरिया कार्ब, ये तीनों का जो डायथेसिस है that is the uric acid and lithemic diathesis. मैं समझता हूं आप समझ गए। अब इसकी वजह से क्या होता है लिथेमिक डायथेसिस के कारण, ailments with deep seated progressive chronic disease. और ये जो लिथेमिक डायथेसिस है ये कहीं ना कहीं जन्म देता है ऐसी बीमारियों को जो सबकी सब शरीर में बहुत डीप सीटेड हैं, क्रॉनिकली प्रोग्रेस करती हैं। जैसे कि गॉल स्टोन, हम सब जानते हैं गॉल स्टोन होता है और इसको कंजर्वेटिव तरीके से ठीक करने में कई साल लग जाता है, कई सालों के ट्रीटमेंट के बाद गॉल स्टोन खत्म हो पाता है। In the same manner gouty arthritis के अंदर जोड़ों की एक बार समस्या आ गई, कई साल खिंच जाते हैं पेशेंट के एज अ क्रॉनिक डिजीज। और in the same manner renal failure भी हम देखते हैं क्रॉनिकली। हम ऐसे लोगों को हमने अपनी प्रैक्टिस में देखा है जिनको दस दस साल में तीन तीन बार रीनल स्टोन हो गया और वो कुछ नहीं कर पाए, उनको हर पांच साल में रीनल स्टोन हो जाए। तो लिथेमिक डायथेसिस क्या करती है, deep seated progressive chronic disease को जन्म दे। आठवां की नोट, ये वाकई में की नोट है lycopodium का, left to right direction of the symptoms and complaint. इसके बारे में ज्यादा जानकारी देने की आवश्यकता नहीं है। अगर फर्स्ट सेकेंड ईयर का बच्चा भी है बीएचएमएस का जिसने lycopodium पढ़ी है वो इस बारे में अच्छे से जानता है कि जो डायरेक्शन ऑफ द सिम्टम होता है lycopodium का, that is from the right to left. और यहां पे ये मैं मेंशन करना चाहूंगा कि राइट टू लेफ्ट बीमारी का प्रोपोगेशन ये ज्यादा इंपॉर्टेंट सिम्टम है lycopodium का rather than only right sided complaint. मतलब एक तरफ हमारे पास ऐसा, अ, बीमारी है जो राइट साइड से लेफ्ट साइड की तरफ प्रोग्रेस कर रहा है, और एक तरफ हमारे पास ऐसा पेशेंट है, ऐसी बीमारी है जो सिर्फ राइट साइडेड में है, और इनमें से ज्यादा अप्रोप्रिएट lycopodium का सिम्टम कौन सा है? वो है जहां पे बीमारी राइट से लेफ्ट साइड जा रही है। इसके कंपैरिजन में सिर्फ राइट साइडेड डिजीज lycopodium का उतना इंपॉर्टेंट लक्षण नहीं है, ज्यादा इंपॉर्टेंट है progression of the symptom and the disease from the right side to the left side of the body. अब ये कहां कहां देखते हैं हम? हम हेडेक में देखते हैं, जो माइग्रेन फाइग्रेन के केस होते हैं इसमें बहुत दिखता है। सोर थ्रोट कि पहले राइट साइड में था एक दिन तक और शाम तक लेफ्ट साइड इन्वॉल्व हो गया। चेस्ट कंप्लेंट कि निमोनिया राइट साइड से चालू हुआ, इन्फेक्शन बढ़ा, लेफ्ट साइड में हो गया। Abdominal effect, infect, affections, abdominal diseases, flatulent colic कि पहले flatulent colic right side of abdomen पे हुआ और दो से तीन दिन के बाद वो पूरा एब्डोमेन कवर कर लिया, लेफ्ट में भी पहुंच। नौवा पॉइंट, नौवा की नोट, amelioration by the uncovering. ये बहुत आपको पता होना चाहिए lycopodium के बारे में, ये सब छोटे-छोटे पॉइंट हैं, पर अगर देखिए ऑन the individual level पे ये पॉइंट कुछ बहुत बड़ा नहीं बना रहे बीमारी को लेकर, कुछ बहुत बड़ा डिस्क्लोजर नहीं कर रहे मेडिसिन को, बट टोटलिटी ऑफ सिम्टम में जब आपको इस एज अ होल देखोगे lycopodium को, इन सारे सत्ताईस पॉइंटों को मिला के, तो मुझे नहीं लगता lycopodium के बारे में कोई ऐसी जानकारी आपकी छूटने वाली है जो आपको पता है या मुझे नहीं पता है। अगर ऐसा कुछ है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एमुलरेशन, एमुलरेशन, ये एमुलरेशन का साइन है, मेरे सारे डॉक्टर बंधु जानते होंगे। थोड़ा टाइपिंग की मेहनत बच जाती है क्योंकि कीबोर्ड पर जब साइन दिया तो क्यों ना यूज करा जाए। Amelioration by uncovering, want to uncover the suffering part, especially head, headache ameliorated, ameliorated by the, uh, taking hat off. अगर उसने टोपी पहनी है और lycopodium का पेशेंट है तो उसको टोपी हटाने से हेडेक में एमुलरेशन मिलेगा। तो headache ameliorated, uh, ameliorated by taking the hat off. तो खासकर सर के मामले में, हेडेक के मामले में, अब देखो ये ब्राइनिया से कितना अलग है कि अगर आप मान लो हेडेक का केस आया तो ब्राइनिया कैसा होगा, ब्राइनिया जो होगा उसको प्रेशर से एमुलरेशन है, तो वो बिल्कुल वो जीत पिक्चर का सनी देओल बन के आता है, पूरा ऐसा बांध बूंद के, ठीक है, पूरा टाइटली बांध के रखता है। और उसके अपोजिट आप lycopodium देख, lycopodium को अनकवरिंग से एमुलरेशन हो रहा है। तो this is what is known as the individuality of the medicine, ठीक है। हम आते हैं अगली स्लाइड के ऊपर। उम्मीद है ये मैं ज्यादा लंबा वीडियो नहीं खींचूंगा इसको। टेंथ पॉइंट, ये सबको पता है, ये भी पिछले पॉइंट की तरह ही इंपॉर्टेंट है, आठवें नंबर की तरह। Right to left progression of the symptom, बहुत इंपॉर्टेंट की नोट है। In the same manner four to eight aggravation, भाई साहब ये समय बड़ा इंपॉर्टेंट है lycopodium के लिए, और यहाँ पे मैं मेंशन नहीं कर पाया पर मेरे दिमाग में बहुत सारी चीजें, बहुत बड़ा डाटा है, आप लोगों को ये बात नहीं पता है। Helleborus is the second medicine जहां पे चार से आठ बजे तक एग्रेवेशन है, ठीक है। तो lycopodium में four to eight in the evening aggravation होता है। शाम को चार बजे से नाटक चालू होगा, बढ़ते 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 ऐसा पैराबोला बनेगा चार बजे चालू हुआ, छह सात बजे तक पीक पे गया, आठ बजे तक थोड़ा सबसाइड हुआ और नौ बजे तक ठीक। यहाँ पे यही बात लिखी है, bad at the four P M, सबसे बुरी स्थिति, सबसे बुरी कंडीशन है शाम के चार बजे। Better at the eight A M, eight P M sorry है ना, bad at the four P M, शाम को चार बजे बहुत ख-, खराब हालत है। Better at the eight P M, आठ बजते बजते तक कंपेरेटिव फोर पी एम के कंपेरिजन में ऐसा पैराबोला बन के सब कुछ थोड़ा सा बेटर होना चालू होता है। Best at the nine P M, मतलब all the symptoms will be gone, all the symptom will be gone by the nine P M, ठीक है। Eleventh point, eleventh की note, emul-, amelioration by the warm food and drink. ये भैया इंडिविजुअलिस्टिक फीचर है lycopodium का, इसलिए इसको हमेशा याद रखिएगा। ये एलिमिनेटिंग सिम्टम की तरह भी हम यूज करते हैं अपनी प्रैक्टिस में, मुझे अब नहीं पता आप लोगों में से कितने करते होंगे। Amelioration by the warm food and drink and aggravation by the cold food and drink, opposite phosphorus. <coughs> कई ऐसे, अ, समय आते हैं, कई ऐसी डिजीजेस आती हैं जिसके अंदर हमको अपने कैरियर में कम से कम सैकड़ों बार मैं देख चुका कि आफ्टर द फाइनल रिपर्टराइजेशन मेरे सामने दो मेडिसिन आई, उसमें से एक फास्फोरस थी, एक lycopodium था, और दोस्तों ये पॉइंट ने उसको एलिमिनेट कर दिया कहीं ना कहीं सीधे सीधे फास्फोरस को, क्योंकि lycopodium के पेशेंट को सिर्फ अच्छा लगता है गर्म खाना और गर्म पीना, अच्छा भी लगता है, वो उसकी क्रेविंग भी करता है, उसको एमुलरेशन भी मिलता है। कोई भी चीज ठंडी खाने से cold food and drink aggravate करता है इस पेशेंट को, और इसका अपोजिट है फास्फोरस। फास्फोरस को एग्रेवेशन होता है वार्म फूड एंड ड्रिंक को, बिल्कुल वो ड्रिंक को गर्म, मतलब गर्म चाय को फास्फोरस का पेशेंट एकदम ठंडी करके पिएगा, वो गर्म पी ही नहीं सकता और ना गर्म खाना खा सकता, और उसको एमुलरेशन होता है कोल्ड फूड से। तो ये आप एलिमिनेटिंग रूब्रिक की तरह इसको यूज कर सकते हैं। Fan like motion of alae nasi, what is alae nasi? नथुनों की बात हो रही है ये। वो आपने पुरानी पिक्चर देखी होगी, वो पुरानी पिक्चरें होती थी सेवेंटीज की, वो जिसके अंदर ऋषि कपूर, अमिताभ बच्चन होते थे, उसकी माँ होती थी, जब माँ मरने वाली होती थी तो कैसे नथुने फड़फड़ाते थे, मतलब वो एग्जेगरेटेड एक्टिंग जो हम पुरानी पिक्चरों में देखते थे कि कोई मरने वाला है तो ऐसे नथुने उसके, ये एलिया नेजाई का वायलेंट मोशन हो। तो that is another keynote of the lycopodium, fan like motion of alae nasi. कहाँ पे होगा ये, कब देखेंगे इसको? सेरिब्रल डिजीजेस के अंदर, पल्मोनरी डिजीजेस के अंदर और एब्डोमिनल कंप्लेंट्स के अंदर। ये तीन जगह हम ये देखते हैं fan like motion of alae nasi, ठीक है। थर्टींथ पॉइंट, ये भी इसका कहीं ना कहीं एक प्रकार का एक हॉलमार्क ही है, और ये क्यों है ये आगे मैं बताऊंगा। हाफ क्लोज्ड या फिर half opened condition of the eye during sleep. जब फास्फोरस, ये फास्फोरस बार बार क्यों आ रहा है, जब lycopodium का पेशेंट सोता है तो सिर्फ सोते सोते आप कहीं ना कहीं lycopodium को आइडेंटिफाई कर सकते हो। वो कैसे कि ये आधी आंखें इसकी खुली होती हैं, तो ये सोता है ना तो समझ में नहीं आता साला सो रहा है कि जग रहा है, क्योंकि आधी लिटरली आधी आंखें इसकी बंद होंगी, या फिर दूसरी तरीके से बोल लो तो आधी आंखें खुली होंगी। Condition of eye during on this indication it has cured. अब ये कितना इंपॉर्टेंट है आप ये सोच लीजिए कि on this indication it has cured bronchitis, pneumonia, typhoid fever after the failure of many medicine. अब मैं आपको एक बात बताता हूं, मेरे से बहुत से लोग चैट में बोलते हैं, मेरे को कमेंट सेक्शन में आके गालियां देते हैं, मेरे से लाइव, अ, स्ट्रीम पे पूछते हैं, मेरे फोन नंबर के ऊपर जो मैंने आप लोगों को यूट्यूब पे दिया हुआ है उसके ऊपर मैसेजेस आते हैं कि सर आप ऐसे सिंगल मेडिसिन क्यों बता देते हो, कैसे बता देते हो। तो दोस्तों आप में से कितनों ने पायनियर्स की किताबों को पूरा का पूरा शुरू से अंत तक पढ़ा है मुझे नहीं पता, बट मैंने अपनी लाइफ के अंदर कम से कम छह पायनियर्स को मैंने पूरा पढ़ा है, और वो छोटी मोटी किताब नहीं है, उसके अंदर जे एच क्लार्क की dictionary to practical materia medica जैसी किताब है जो मोटे मोटे तीन वॉल्यूम में। और अगर आप उस किताब को डिटेल में पढ़ोगे, आप मैं, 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 मैं इतना आपको मैं एक छोटा सा एक टास्क देता हूं, सिर्फ चार पांच मेडिसिन पढ़िए और उस हर मेडिसिन के अंदर ऐसी सैकड़ों कहानियां आपको मिलेंगी। पांच मेडिसिन के अंदर आपको सैकड़ों कहानियां मिल जाएंगी। हर एक मेडिसिन में दो तीन ऐसे वाक्य उसके अंदर इंट्रोडक्शन ऑफ that medicine में होंगे, भाई ऐसी कंडीशन थी, ऐसी कंडीशन थी, ऐसी कंडीशन थी, ये मेडिसिन दी, ये मेडिसिन दी, बट फिर मेरे को ये सिम्टम दिखा और I prescribed on this single symptom and the patient got cured after the failure of this, this, this and this medicine. तो मैंने जितने पायनियर्स को पढ़ा है तो उसके अंदर मेरे आंखों के सामने से मेरी पांच सात साल की मटेरिया मेडिका की जो डिटेल्ड स्टडी थी, ऐसे हजारों केस निकले जहां पे they had prescribed only on the single symptom, only on the single keynote symptom. ये वही कीनोट मैं आपके सामने सत्ताईस रख रहा हूं और इसलिए ये चीज पॉसिबल हो पाती है। और यहाँ पे भी उसी किताब का हवाले से ये है कि half closed condition of the eye during the sleep, और सिर्फ इस अकेले इंडिकेशन पे, ना इसके आगे कुछ लाइको का सिम्टम था, ना इसके पहले कोई लाइको का सिम्टम था, on this single indication it has cured bronchitis, pneumonia, typhoid fever after the failure of the many remedy. तो ये मैंने एक एस्पेक्ट बताया आपको, क्योंकि ये खुद मेरी किताब का है ये डाटा, ये जो मैंने बुक, बुक नहीं मेरे नोट्स थे जो बाद में कंपाइल हुए in the form of book, और ये उसी से मैं निकाल कर लाया हूं सारी। और ये इसके लिए ये छोटी छोटी बातें आपसे शेयर करना जरूरी है। अगला point, fourteenth keynote, suddenness is the most important symptom of the lycopodium, like belladonna, like aconite. Pains and the symptoms comes and go suddenly. <laughs> कई बार होता है पेशेंट lycopodium हमसे मिलने के लिए घर पे निकला, क्योंकि घर में बहुत सारी चीजें इसके साथ चल रही थी, बहुत, अ, वायलेंटली चीजें सामने आई, और जब तक ये ट्रेवल करके हमारी क्लिनिक में आया चीजें गायब हो गई। Suddenness, the pains and the symptoms comes and go suddenly, आते हैं चले जाते हैं, भगवान जाने कहां। फिफ्टींथ पॉइंट, ये जो फिफ्टींथ कीनोट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट इसका कीनोट है, और वो सारे बच्चे लोग होम्योपैथी वाले थर्ड फोर्थ ईयर के पहले के जिनने lycopodium को थोड़ा भी पढ़ा है, आप लोगों ने ये कीनोट पक्का पढ़ा होगा। Few mouthfuls fill up to the मतलब फ्यू माउथफुल मतलब मुंह भर के दो से तीन कौर खाने पे fills up to the throat, मतलब थोड़ा सा खाना खाने पे ऐसी फीलिंग हो जाती है फुलनेस की कि इसके बाद ये पेशेंट खाता नहीं है। Too easily satisfied while eating, बहुत थोड़ा सा खाने पे he get satisfied while he is eating. Sudden satiety, sudden satiety मतलब सेटिटी मतलब संतृप्त हो जाना, भूख के मिट जाने को बोलते हैं सेटिटी, ठीक है। Sudden satiety regarding the gastric problem and gastric sphere it is remarkable symptom. मतलब कहने का है कि जब भी हमारे पास lycopodium के गैस्ट्रिक केसेस आएंगे तो इस एक सिम्टम के मिलने का और इस एक सिम्टम के बेस पे lycopodium के सिलेक्टेड होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, क्योंकि lycopodium का हंगर पैटर्न यही है। <coughs> जैसे हमारे पास चाइना है, चाइना को बिल्कुल भूख नहीं लगती, चाइना को बिल्कुल भूख नहीं। चाइना में एक बात लिखी है कि जैसे ही क-, ब-, ब-, खाने की थाली पे जब तक नहीं बैठा ना तब तक खूब खाने के ख्याल आएंगे, तो जैसे ही थाली खाने की देखता है उसकी भूख मर जाती है। ये उसके एक कदम आगे चला जाता है कि ये क्या है, खाता है कुछ और खाता है, पर जैसे ही इसने आधी रोटी खाई, सपोज करिए उसकी डाइट चार रोटी की थी, तो ये आधी पौन रोटी इसने खाई, इसका पेट एकदम टन हो जाएगा, फिर ये बोलेगा भाई अब ना खा पाएंगे, अब हो गया, पेट भर गया। सिक्सटींथ की note, right feet hot and left feet cold. दोस्तों ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जहां से भी ये मेडिसिन को मैंने कंपाइल करा छह सात किताबों में, उनमें से सात में से तीन किताबों के अंदर इसके बारे में भी कसीदे पढ़े गए हैं कि जिस तरह से आधी आंखें खुली रहने वाला सिम्टम है उसके ऊपर वो उसने कई बीमारियों को लोगों ने मतलब पायनियर्स ने उसको उस सिर्फ एक सिम्टम पे कई चीजें सही करी। कई बार सैकड़ों मेडिसिन, सैकड़ों तो नहीं, कई दसियों मेडिसिन फेल होने के बाद वो सिम्टम काम आया अकेला। इन the same manner ये सिम्टम के ऊपर भी lycopodium से कई बार कई मेडिसिन के फेल होने के बाद केसेस ठीक हुए हैं। और सिम्टम बड़ा अजीब सा है कि एक जो राइट फिट है वो हॉट होगा और लेफ्ट कोल्ड होगा, ठीक है। सेवनटीन्थ की note, burning pains ameliorated by the heat. यहाँ पे भी ये आर्सेनिक एल्बम के साथ इसका कॉम्पिटेबल रिलेशन है कि जिस तरह से आर्सेनिक एल्बम को कोल्ड से एग्रेवेशन है, हीट से एमुलरेशन है, इन the same manner खासकर जो बर्निंग पेन्स होते हैं lycopodium के, वो सब एमुलरेट होते हैं हीट से। अठारहवां पॉइंट। अब यहां से जो है इसके पैथोलॉजिकल एक्शन और पैथोफिजियोलॉजिकल स्फीयर की बातें चालू हो जाती हैं। Have important action on the digestive system, specially hepatobiliary system. It is most important clinical sphere of the lycopodium. हम में से ज्यादातर लोग जो प्रैक्टिशनर है, ऑब्वियस बात है अगर आप ये lycopodium का drug picture देख रहे हो तो कहीं ना कहीं आपका ताल्लुक होम्योपैथी और कहीं ना कहीं होम्योपैथिक प्रैक्टिस से है। और आप सब लोग जानते हो कि lycopodium is a pre eminently a hepatic और लीवर रेमेडी, हम सबको पता है, तो इसके बारे में ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं। Causes gradual weakness of the digestive power, क्योंकि lycopodium का काम ही बॉडी में ऐसा है कि ग्रेजुअली डाइजेस्टिव पावर की वीकनेस होगी, which lead to the failure of the digestive power to the profound degree. Lycopodium का एक्शन ही बॉडी में कुछ ऐसा होता है कि वो प्रूविंग के दौरान उसने डाइजेस्टिव पावर को निशाना बनाया, उसका फेलियर करा एक बहुत हद तक, बहुत ज्यादा डिग्री तक। एंड विच लीड टू, अब जब खाना पचेगा ही नहीं भाई साहब, मतलब खाने का देखिए, खाना इधर से खाया और पोटी में निकला, इसके बीच में ऊपर वाले ने एक स्टैंडर्ड टाइमिंग सेट करी, ठीक है, एक टाइमिंग है कि ये जो कौर मैंने खाया ये कितनी देर में पोटी बन के निकलेगा, ऊपर वाले ने टाइमिंग डिसाइड करके रखी। lycopodium का एक्शन ऐसा है कि इन लोगों का डाइजेशन होने में लगता है समय। क्यों? क्योंकि फेलियर हो चुका है, डाइजेस्टिव पावर वीक है, पहले वीक थी फिर फेल हो गई और फेल बहुत ज्यादा हद तक हुई। और ये चीज क्या में फलस्वरूप इसका क्या देखते हैं हम, इसके फलस्वरूप हम देखते हैं fermentation and accumulation of the flatulence in the abdomen. और ये जो lycopodium का, पहली बात तो हिपैटिक रेमेडी डाइजेस्टिव सिस्टम के ऊपर काम करती है, लीवर पे काम करती है, डाइजेशन को वीक करती है, यहाँ तक हम सबको पता है। और ये इसके कारण क्या रिजल्ट होता है, इसके कारण ये होता है कि खाना बहुत देर तक आंतों में पड़ा रहता है और उसका हो जाता है fermentation, fermentation and accumulation of the flatulence, मतलब गैस का एक्यूमुलेशन होता है इन द एब्डोमेन. और यही पॉइंट से हमको मिलता है हमारा 19वां keynote, most important flatulent remedy है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्लैचुलेंस मतलब गैस की मेडिसिन है, एंड इट इज इनकॉर्पोरेटेड, ये पार्ट है नैश के ट्रायोज ऑफ फ्लैचुलेंस का। नैश जो डॉक्टर नैश है, ईबी नैश, उनने ट्रायोज बताए, उनने कई मतलब दसियों ट्रायोज बताए हैं, है ना, ट्रायोज ऑफ फियर है, ट्रायोज ऑफ फ्लैचुलेंस है ना, ट्रायोज ऑफ डिलीरियम, मतलब बहुत सारे ट्रायोज, ट्रायोज ऑफ पेन, उसमें से जो उनका ट्रायोज ऑफ फ्लैचुलेंस है ये उसका एक पार्ट है। तो उसकी एक मेडिसिन है lycopodium and the other two are the China and Carbo veg. अब यहाँ पे इन तीनों के बारे में कुछ पॉइंट हैं और कुछ बातें हैं जो आपको समझना चाहिए, क्योंकि अब हम कवर कर रहे हैं तो हम इन बातों को भी कि lycopodium के अंदर गैस होती है in the lower abdomen. Lycopodium को जो गैस का एक्युमुलेशन होता है वो अम्बिलिकस के नीचे हाइपोगैस्ट्रियम में, लोअर एब्डोमेन में फील होता है। वहीं कार्बोवेज को जो होता है वो एक्युमुलेशन होता है ऑन द अपर एब्डोमेन, उसको अपर एब्डोमेन में प्रॉब्लम है, नीचे नहीं है, अपर एब्डोमेन मतलब एपिगैस्ट्रियम में है। lycopodium को होती है हाइपोगैस्ट्रियम में और हमारे कार्बोवेज को एपिगैस्ट्रियम में, और वहीं चाइना को on the whole abdomen. China को गैस का जो ट्र, जो ट्रैप होती है ना उसको पूरे एब्डोमेन में, लोअर से लेके अपर के बीच में कंप्लीट एब्डोमेन में। और यहाँ पे एक और एक्यूमुले, एक और कंपैरिजन इन तीनों का कि सिर्फ कार्बोवेज, वो पॉइंट मैंने यहाँ लिखा नहीं है, मैं आपको बता दे रहा हूँ, सिर्फ कार्बोवेज ही है जिसको डकार लेने से एमुलरेशन मिलता है, और इसके अलावा lycopodium and China, lycopodium and China are not ameliorated by eructation. ये मेरे सर के पीछे जो शब्द है ये इरक्टेशन है ना, और ये कार्बोवेज गैस इन द, ये मेरे सर के पीछे जो शब्द है अपर एब्डोमेन है। मतलब कहने का है कि lycopodium और चाइना इसके बीच में एक समानता है कि इन दोनों को कितना ही बेल्चिंग हो जाए, डकारें कितनी ही आ जाए, या फिर ये पर एनस से इनको कितना ही गैस पास हो जाए फ्लैटस पार्ट के रूप में, इनको एमुलरेशन नहीं मिलता, सिर्फ कार्बोवेज को ही थोड़ा बहुत डकार वगैरह आती है तो एमुलरेशन मिलता है। तो डाइजेशन के ऊपर डाइजेस्टिव पावर वीक होने के कारण फर्मेंटेशन हुआ, खाना सड़ा, फर्मेंटेशन हुआ, फ्लैचुलेंस बनी, फ्लैचुलेंस ट्रैप हो गई और ये फ्लैचुलेंट रेमेडी बन गई और ट्रायोस ऑफ फ्लैचुलेंस में नैश के आ गई और उसका मैंने पूरा डिटेल आपको बता दिया। अगला point, most important hepatic and liver remedy, ये भी मैं बता चुका हूं कि कहीं ना कहीं देखो होता क्या है, कोई भी ड्रग पिक्चर को समझना है अगर आपको, बहुत से बच्चे सवाल करते हैं, कई एडल्ट प्रैक्टिशनर, सीनियर प्रैक्टिशनर भी सवाल करते हैं, सर मेडिसिन में कंफ्यूजन हो जाता है, मेडिसिन रटते हैं तो एक दूसरे में घुस जाते हैं सिम्टम। वो इसलिए कि आपका पॉइंट ऑफ रेफरेंस ही गलत होता है। हमको पॉइंट ऑफ रेफरेंस एक मटेरिया मेडिका को, किसी भी मेडिसिन को पढ़ने का ये होना चाहिए कि इसका स्फीयर ऑफ एक्शन क्या है और वहां पे ये क्या पैथोलॉजी क्रिएट कर रही है। तो जैसा कि हमने इस मेडिसिन में अब तक पढ़ा कि जो हमारा डाइजेस्टिव पावर है वो वीक हो जाता है, है ना, वो जब वीक हो जाता है और वो वीक होने के साथ साथ फेलियर की स्थिति आ जाती है और ये सब कुछ होता है लीवर के कारण। क्योंकि अगर मैं डाइजेशन की बात कर रहा हूं तो सभी डॉक्टर्स को एक दिमाग में चीज होनी चाहिए कि if any person is talking about the digestion और इंडाइजेशन, तो डाइजेशन और इंडाइजेशन सिर्फ लीवर के हाथ में होता है, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम की जो मास्टर्स ग्लैंड है वो लीवर होता है। उसके अलावा डाइजेस्टिव सिस्टम में कुछ होता ही नहीं है भाई। ये मुंह है, एक छेद यहाँ है, एक छेद नीचे है, एक से हम खाते हैं, एक से हम पॉटी करते हैं, तो फिर डाइजेस्टिव सिस्टम है क्या मोटे तौर पे? मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम लीवर है। और अगर इस मेडिसिन में अभी 19 पॉइंट में कई बार ये बात कही गई, डाइजेस्टिव सिस्टम वीक हो जाता है, डाइजेस्टिव पावर वीक हो जाती है, डाइजेस्टिव पावर का फेलियर हो जाता है, उसके कारण फर्मेंटेशन होता है, खाना नहीं पच रहा है, तो ये इनडायरेक्टली बात हो रही है हिपैटिक और लीवर की, ये लीवर की बात हो रही है। और इसी की वजह से most important hepatic and liver remedy corresponds to the some life threatening diseases of liver. ये लीवर की इतनी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है कि ये लीवर में पाई जाने वाली सम लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेस के लिए भी इंडिकेटेड है, इंक्लूडिंग द ऑर्गेनिक चेंजेस, मतलब ऐसे लीवर के डिसऑर्डर जो सिर्फ फंक्शनल नहीं है, फंक्शनल डिसऑर्डर की बात नहीं कर रहा, वो ऑर्गेनिक डिजीज बन चुकी है। ऑर्गेनिक डिजीज का मतलब पैथोलॉजिकल चेंजेस हो गए हैं, लीवर के अंदर पैथोलॉजिकल चेंजेस हो गए हैं जो हमको सीटी स्कैन में दिख रहे हैं, हमको सोनोग्राफी में दिख रहे हैं, है ना, तो इनको कहते हैं हम organic changes. Liver disease, uh, diseases of the liver including the organic diseases of liver, कौन कौन से? येलो एट्रोपी ऑफ फीवर, आप में से बहुत सौ को नहीं पता होगा, ये बीमारी अब खत्म हो चुकी है और इसने लाखों लोगों को मारा है। Yellow atrophy of liver, cirrhosis of liver, inflammation and induration of the liver, ठीक है। अब ये तो तीन चार बड़ी बड़ी बीमारियों की बात कर ले जिसमें आदमी के बिल्कुल जान के लाले पड़ जाते हैं, और कुछ हल्की फुल्की चीजें भी हैं। Also to the fatty degeneration of liver या फैटी लीवर, बहुत कॉमन सवाल चैट के ऊपर, बहुत कॉमन सवाल कमेंट सेक्शन में, सर फैटी लीवर ग्रेड वन है ग्रेड टू है, क्या करूं? lycopodium खाओ भाई, इसलिए तो lycopodium बताते हैं। तो fatty degeneration of the liver, jaundice, पीलिया या फिर icterus, hepatitis if the symptom agree, और ये सब चीजों पे lycopodium अंधों की तरह नहीं देनी है, आंख मूंद के। डॉक्टर साहब ने बोला था सिरोसिस ऑफ लीवर पे lycopodium खिलाना, हमने खिला दी, पेशेंट मर गया। हाँ, if the symptoms agree, कि जो मैंने lycopodium के 19 पॉइंट के अंदर मैंने कई चीजें बताई, 4 to 8 PM aggravation, right to left propagation of the symptom वगैरह वगैरह, कितनी सारी बात करी, हॉट से एमुलरेशन, कोल्ड से एग्रेवेशन, तो यही सारे सिम्टम्स है। और इसलिए बार बार आप पाइनियर की मटेरिया मेडिका पढ़ोगे, उसमें एक चीज हर पैराग्राफ के एंड में लिखी है, if the symptoms agree, if the symptoms agree, और वो सिम्टम्स एग्री होना यही बात। <clears throat> अब आते हैं हम इक्कीसवां की नोट। तो हमारा बीसवां की नोट तो बहुत इंपॉर्टेंट लीवर रेमेडी है। तो लीवर की हल्की फुल्की बीमारियां जैसे फैटी लीवर, जॉन्डिस, हेपेटाइटिस से लेकर के जानलेवा लीवर की बीमारी जैसे acute yellow atrophy of liver, cirrhosis, inflammation, induration, सब पे काम करती है। अब लीवर के बाद जो नेक्स्ट स्फीयर ऑफ एक्शन है lycopodium का, वही हमारा इक्कीसवां की नोट है। Next to liver renal and urinary system, मतलब रीनल मतलब किडनी और यूरिनरी सिस्टम मतलब मूत्राशय का system, is the most important site of action of lycopodium. इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट वही, as it has the lithemic and uric acid diathesis. ये मैं आपको बता चुका हूं कि जो लिथेमिक और यूरिक एसिड डायथेसिस है, इसका लिथेमिक का आप, लिथेमिक को आप समझो ज्यादा अच्छे से, है ना, क्योंकि यूरिक एसिड डायथेसिस किडनी की पथरी से उतना रिलेट नहीं करता, बट लिथेमिक डायथेसिस जो है वो सीधा रिलेट करता है, क्योंकि तो नाम में लिथेमिया है। लिथेमिया मतलब किडनी, मतलब लिथेमिया मतलब पत्थर बनाने की टेंडेंसी, और किडनी के अंदर जो पथरी बनती है उसका नेफ्रो लिथेमिया, उसका भी नाम जो है नेफ्रोलिथेमिया है, और जो ऑपरेशन होता है वो लिथोट्रिप्सी नाम का ऑपरेशन होता है। तो यहाँ पे ज्यादा अपन कोरिलेट कर पाएंगे लिथेमिक कॉन्स्टिट्यूशन या डायथेसिस का रीनल स्टोन से। तो ये स्लाइड के पहले मैंने बता चुका हूं कि लिथेमिक जो डायथेसिस है वो तीन जगह उनको पत्थर बनता है, बट यहाँ पे हम रीनल और यूरिनरी सिस्टम के रिलेशन की बात कर रहे हैं lycopodium से, इसलिए बाकी दो पत्थर मैंने डाल दिए कोष्टक के अंदर। मैंने गाउटी अर्थराइटिस को कोष्टक में डाल दिया और गॉल स्टोन को, और यहाँ पे मैंने मेंशन किया है सिर्फ रीनल स्टोन। क्यों? क्योंकि रीनल और यूरिनरी सिस्टम के ऊपर lycopodium का जो असर हम देखते हैं, जिसको लीवर के बाद most important sphere of action बताया है, वहां पे क्या होता है, किडनी के अंदर रीनल स्टोन बनता है, and that is due to the lithemic diathesis of lycopodium. ठीक है, तो बाईसवां पॉइंट इसी से डिराइव्ड है कि renal stone and calculi. Renal stone मतलब किडनी के अंदर पथरी बनना, उसको एक और दूसरा शब्द है रीनल कैलिकुलाई भी बोलते हैं। ठीक है, specially right sided renal stone, right side का renal stone with the renal colic, इतनी सी बात है। तेरहवां पॉइंट ये कई जगह देखने में आता है, जो है ना क्योंकि जो रीनल स्टोन का एक वेरिएंट होता है, जब पत्थर नहीं बना, जब किडनी के अंदर कॉन्क्रीशन है, बस धूल है, सैंड है, और वो सैंड कई बार सूसू से निकलती है, तो उसी से हमको अपना अगला की नोट मिल रहा है, और जिसको हमने रखा है रीनल एंड यूरिनरी सिम्टम के अंदर ही, which is red sandy deposition in the urine. और ज्यादातर मटेरिया मेडिका में इसको बोला है red sand in urine, red sand in urine, ये आपने कई बार पढ़ा होगा, है ना। lycopodium का drug picture किसी भी किताब में लिखा है और रेड सैंड इन यूरिन ना हो तो हो ही नहीं सकता। ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बीएचएमएस के सिलेबस के अंदर पेपर में lycopodium पूछी है, और अगर तुमने ये पॉइंट नहीं लिखा let red sand in urine तो मास्टर तुम्हारे नंबर काट। तो ये हो गया। अब हम आते हैं अगली स्लाइड पे, twenty fourth point, one of the most important gouty medicine. अब यहाँ ये भी भाई यहीं से क्लियर हो गया था ना, ये हमने लिथेमिक और यूरिक एसिड जो डायथेसिस था, तो लिथेमिक डायथेसिस में हमने समझ लिया भैया रीनल स्टोन बन रहा है, और यूरिक एसिड डायथेसिस से भी, क्योंकि हमारा जो लिथेमिक डायथेसिस है, पथरी तीन जगह होती है, गॉल स्टोन में, एक रीनल स्टोन में, और जो तीसरा है गाउटी अर्थराइटिस में। क्यों? क्योंकि जो गाउट होता है, गाउट मतलब यूरिक एसिड, यूरिक एसिड जो डायथेसिस है lycopodium का, ये इसको बहुत इंपॉर्टेंट गाउटी मेडिसिन बनाता है, क्योंकि कैंट और खासकर हैनीमैन के हिसाब से कि यूरिक एसिड ब्लड के अंदर केमिकल रिएक्शन से यूरेट में बदलता है। यूरेट क्या होता है? यूरेट होता है यूरिक एसिड का एक सॉल्ट, और वो जो यूरेट होता है वो जोड़ों में जाके जमा होता है, और उस प्रक्रिया को भी लिथेमिया के अंदर ही काउंट करा गया है हैनीमैन के द्वारा, ठीक है। और इसकी होने की वजह है, इसकी होने की वजह है uric acid diathesis of the lycopodium, जो इसको एक बहुत इंपॉर्टेंट गाउटी मेडिसिन बनाता है। It ranked along with the benzo, मतलब गाउट की सबसे मटेरिया मेडिका में तुर्रम मेडिसिनों के साथ lycopodium की गिनती होती है। और मैं ये कहूंगा कि उस श्रृंखला में वो जो लाइन है, उस लाइन के अंदर जो पहली मेडिसिन होना चाहिए वो lycopodium ही होना चाहिए। तो वो कौन कौन सी मेडिसिन है जिसके साथ इसका नाम आता है? Benzoic acid, calcarea carb, ledum pal और berberis vulgaris. We should not forget it in any case of the gout, specially in the lithemic constitution. कि गठिया के हमको किसी भी केस के अंदर lycopodium को दरकिनार नहीं करना है। We should also keep it under consideration, specially खासकर अगर तुमको ये पता है कि ये साला पेशेंट जो मेरे सामने बैठा है ये कहीं ना कहीं लिथेमिक डायथेसिस का है, lycopodium को मत भूल जाना, गड़बड़ हो जाएगी, रिजल्ट हो सकता है ना आए। पच्चीसवां पॉइंट, आफ्टर the, अब देखो हमने अभी तक क्या देखा भाई, हमने देखा भाई इसके स्फीयर ऑफ एक्शन में जो हम बात कर रहे थे कि भैया इसका स्फीयर ऑफ एक्शन के अंदर यहाँ से हमने बात शुरू की थी डाइजेस्टिव सिस्टम पे बहुत इंपॉर्टेंट एक्शन है। To be more precise, digestive system के अंदर हिपैटिक और लीवर के ऊपर एक्शन है, ठीक है। उसके बाद हमने बात की कि नेक्स्ट टू लीवर इसका सबसे इंपॉर्टेंट एक्शन यूरिनरी सिस्टम और किडनी मतलब रीनल सिस्टम पे। और अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि after the liver and renal the most important sphere of action of lycopodium जो है वो है मेल जेनाइटल्स के ऊपर, वेयर इट प्रोड्यूसेस इम्पोटेंस, नपुंसकता। ये आज की डेट के अंदर बहुत बड़ी प्रॉब्लम है पूरी आबादी के बीच में, in the both old and young people. मतलब कहने का है कि कोई ओल्ड है मतलब उम्र दराज, फिफ्टीज में, अर्ली फिफ्टीज में, ठीक है, या लेट फोर्टीज में, वो किसी कारण से सेकंड टाइम रीमैरिज होना चाहते हैं, उनने, उनने उनकी मैरिज हुई and at the time of the फीता काटने के समय पता चला कि भाई मतलब he is impotent and he is not able to do anything. In the same, same manner जो यंग पीपल होते हैं, ये यंग है सर जी, है ना, थोड़ा सा माफ करिएगा, टाइपिंग एकदम एक ट्रेन ऑफ थॉट लेके टाइप करते हैं ना इसको, कई बार स्पेलिंग मिस्टेक होती है। ओल्ड एंड यंग, अब यंग के अंदर क्या है, due to the sexual excesses and masturbation की जो हैबिट हो रही है आज की डेट में, उसकी वजह से यंग पीपल के अंदर भी सेम प्रॉब्लम है। और इसके अंदर lycopodium का स्पेसिफिक स्फीयर है कि desire is fairly strong, desire में कोई कमी नहीं है, but the power is absent, desire है बराबर है, power is absent and the penis is cold, relaxed and small, and this is the condition of the pre senility. ठीक है, ये प्री सेनिलिटी का कंडीशन है। And so this is the action of lycopodium on the male genital, where it produces the impotence, and for the impotence it is one of the most first medicine of the materia medica. ठीक है, अगला, आ, अगला point, action on the blood vessels and heart. ये चीज याद रखिएगा कि lycopodium और ऐसी मेडिसिन जिनका कोई स्पेसिफिक स्फीयर ऑफ एक्शन जनता के बीच में मशहूर है, जैसे कि पूरा बंदा जानता है होम्योपैथिक फील्ड में काम करने वाला कि lycopodium लीवर की रेमेडी। इससे दो चीजें होती है, एक अच्छी एक बुरी। अच्छी चीज ये होती है कि एटलीस्ट उस स्फीयर में लोग इसको जानते हैं और यूज कर रहे हैं, और इसके यूज करने के कारण लोगों को सर्विसेज मिल रही है और पेशेंट सही हो रहा है। बट ये लीवर lycopodium के साथ इस तरह से चिपका हुआ है कि हम उसके कई और महत्वपूर्ण एस्पेक्ट्स को हम लोग नजरअंदाज कर देते हैं। और ये जो 26वां पॉइंट है उन्हीं में से एक एस्पेक्ट है जो कि क्या है, action on the blood vessel and heart. भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट काम है, और इतना इंपॉर्टेंट काम है कि एन्यूरिज्म जैसी कंडीशन है ना। अब देखिए, मैं न्यूबीज के लिए वीडियो नहीं बनाता, अगर आपको मुझे देखना है और मुझे समझना है तो आपको एक लेवल तक का नॉलेज होना चाहिए, आप उसी के बाद मेरे को झेल सकते हो। तो जो भी मेरे दर्शक लोग एन्यूरिज्म को नहीं समझ रहे हैं, गूगल कर लीजिएगा। एन्यूरिज्म एक प्रॉब्लम होती है जिसमें हमारी आयोटा जैसी बड़ी बड़ी खून की नलियां, ब्लड वेसल जो होती है ना, डायलेट होने लगती है। तो इसका एक्शन ब्लड वेसल और हार्ट पे बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पे ये एन्यूरिज्म तक पैदा करती है। और आगे कह रहे हैं लेखक महोदय कि one of the most important medicine for varicosis, ये याद रखना, वेरिकोसिस की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट मेडिसिन में से एक है lycopodium. और मुझे ये बात का यकीन है कि आप लोग जो सैकड़ों हजारों की तादाद में वीडियो देख रहे हैं, कमेंट करके बताइए कि आप में से किसको पता था कि वेरिकोस वेंस जैसी प्रॉब्लम पे lycopodium इंडिकेटेड। सत्ताईसवां point, after affected part is sensitive, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और शियाटिका पे काम करने वाले जितने भी मेरे प्रैक्टिशनर्स लोग हैं जिनने वाकई में कंप्लीट डायनेमिक्स में से शियाटिका को रिपर्टराइज करने की कोशिश करी होगी, वो इस रूब्रिक के कांटेक्ट में पक्का आए होंगे। रूब्रिक है वो आगे आएगा, affected part is sensitive, can not lie on the painful side, ये बहुत इंपॉर्टेंट शियाटिका में रूब्रिक बनता है। Right sided sciatica aggravate on lying on the painful side, वो पेनफुल साइड पे लेटेगा ना तो उसको इतना ज्यादा दर्द होगा। दूसरी मेडिसिन है ग्नेफाइलम। और अगर आपने शियाटिका को इतने केस देखे हैं और शियाटिका का रिपर्टराइजेशन करा है तो मेरे को पूरा विश्वास है कि वो मेरे सारे प्यारे से दर्शक लोग इस बारे में जानते हैं कि sciatica aggravate on lying on the painful side is the lycopodium most important medicine, and the second medicine will be the gnaphalium. ठीक है, और <coughs> इसी के साथ आखिरी स्लाइड पे हम आ चुके हैं जो कि lycopodium का एक और बहुत इंपॉर्टेंट स्पीयर है, twenty eighth point, right sided inguinal hernia. भाई साहब, जब भी हार्निया और खासकर इंग्वाइनल हार्निया की बात होती है तो जो दो मेडिसिन है जो इस दुनिया का ठीक ठाक लेवल के सारे प्रैक्टिशनर्स को पता है, the first is the lycopodium and the second is the nux vomica. But the lycopodium is specially indicated on the right sided inguinal hernia. Right sided inguinal hernia especially in the childrens, ये बहुत कॉमन पाया जाता है। हमारे पास चार छह साल से छोटे, मेरे पास ही सैकड़ों बच्चे आज तक मेरी पंद्रह साल की प्रैक्टिस में आ चुके जिनको राइट साइडेड इंग्वाइनल हार्निया हो रहा था, lycopodium. And as well and adults as well, ये एंड है ना, ये एंड एडल्ट्स एज वेल। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ बच्चों के हार्निया पे काम करेगी, एडल्ट के अंदर भी it is as equally indicated in the case of the inguinal hernia. The other medicine is the nux vomica. ठीक है, due to pressure of flatulence, obvious बात है, इतना पेट में गैस भरा रहेगा तो वो आंतों को कहीं पे भी कहीं पे अगर कमजोर पॉइंट होगा एब्डोमिनल वॉल के ऊपर, तो वहां पे ब्रीच पॉइंट से डेफिनेटली वो धकेलेगा दूसरी कैविटी में, and that is what is known as the hernia. एक और चीज यहाँ पे नक्स वोमिका से कंपेरिजन इन दोनों पॉइंटों का याद रखिएगा आप अच्छे से, है ना, खासकर ये अट्ठाईसवें पॉइंट का कि एक कहां पे आ गया नक्स वोमिका से कंपेरिजन इंग्वाइनल हार्निया के केस के अंदर, ये नक्स वोमिका एंड लाइको सबसे इंपॉर्टेंट है। दूसरा point, constipation where the purgative are used and abused, ऐसा कॉन्स्टिपेशन जहां पे परगेटिव का अब्यूज हुआ है, पेशेंट ने लपक के पेले हैं, हमारे बुजुर्ग लोग बहुत करते हैं, बुड्ढे ठुड्डे चूर्ण खा रहे हैं, त्रिफला चूर्ण खा रहे हैं, कायम चूर्ण खा रहे हैं, पेट सफा खा रहे हैं, ईसबगोल खा रहे हैं, तो वैसा कॉन्स्टिपेशन <coughs> जिसके अंदर परगेटिव का यूज और अब्यूज हुआ है, lycopodium is very important medicine. और यहाँ पे भी like the inguinal hernia second most important medicine is the nux vomica. और अगला इसी के सफिक्स में मैं क्या लिख रहा हूं कि in case when the nux fail. कई बार ऐसा होता है कि ये लोग आते हैं ना, इनको नक्स वोमिका देते काम नहीं करती, तो ऐसा केस जहां पे परगेटिव का यूज और अब्यूज भयंकर किया है, नक्स वॉज इंडिकेटेड, आप भी सही थे कि नक्स वॉज इंडिकेटेड पर वो फेल हो जाए, then you have to think of the lycopodium, because lycopodium is the second most important medicine in such case where the abuse of the purgative was done. ठीक है, तो यहाँ पे परगेटिव के अब्यूज के कारण कॉन्स्टिपेशन और इंग्वाइनल हार्निया, इससे इसका नक्स वोमिका से कंपैरिजन अच्छे से लर्न कर लेना, याद कर लो, दिमाग में प्रैक्टिस में काम आएगा। Lyco is the victim of the atonic and flatulent dyspepsia. ये भी अब, ये अब इतना 28 पॉइंट पढ़ने के बाद मेरे को जरूरत नहीं इसके बारे में मेरे को कुछ कहने की जरूरत है। अटोनिक एंड फ्लैचुलेंट डिस्पेप्सिया होता है। डिस्पेप्सिया मतलब अपच, ना खाना ना पचने की समस्या को हम बोलते हैं डिस्पेप्सिया। और क्योंकि ये गैस की मेडिसिन है, ट्रायोज ऑफ फ्लैचुलेंस है, तो इसलिए अटोनिक फ्लैचुलेंट डिस्पेप्सिया, कोई ज्यादा बात नहीं करेंगे। And intolerant to cold food and drink and crave everything hot, ये भी मैं बता दूं, जहां पे मैंने फास्फोरस से कंपैरिजन करा था, है ना, इसको सब कुछ खाना पीना गर्म चाहिए, गर्म की ही डिमांड करता है, कोल्ड इसको एग्रीवेट करता है, और cold food and drink disagrees phosphorus. तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का समय निकाल करके इस वीडियो को देखने के लिए, इस चैनल से जुड़ने के लिए, चैनल को इतना प्यार देने के लिए। और उम्मीद करता हूं कि इन 30 पॉइंट्स के अंदर, इन 30 की नोट्स के अंदर मैं फास्फोरस के वो फास्फोरस क्यों आ रहा है दिमाग में भाई, lycopodium के, मैं lycopodium के वो सारे के सारे पूरा का पूरा drug picture का चित्रण आपको आंखों के सामने खींच पाया हूं। और मुझे इस बात की पूरी उम्मीद है कि ये पूरे drug picture को वापस से रिवाइंड करके कई बार देखने के बाद आप lycopodium को जब भी किसी भी मटेरिया मेडिका में घुस के पढ़ेंगे तो अब lycopodium की drug picture किसी भी मटेरिया मेडिका से अब आपको उतनी वियर्ड और अनजान नहीं प्रतीत होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद। इस हफ्ते में आने वाले वीडियोस में और हर रविवार को दोपहर में ढाई बजे होने वाली लाइव स्ट्रीम में आप सबसे मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।